सैंडविचेस सबको अच्छे लगते हैं ना, और ये आपको देखने में लग रहा है बड़ा बढ़िया ब्रेड का सैंडविच बना हुआ है, लेकिन ये ब्रेड नहीं है। जी हाँ, हम सैँडविच बनाएंगे आज बिल्कुल बिना ब्रेड के। देखिए कितना टेस्टी लग रहा है ना, और कितना सॉफ्ट और एक साथ हमारी इवनली कुकिंग हुई है। हम बना रहे हैं आज सूजी के स्पेशल अप्पे जो हम बनाएंगे सैँडविच मेकर में। आप इन्हें सूजी के सैँडविच कह सकते हैं। बेहतरीन रेसिपी है, आप टिफ़िन में ले जा सकते हैं या फिर शाम में कुछ अच्छा हल्का खाने का मन है तो आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ये रेसिपी चलिए बना लेते हैं। इस रेसिपी के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए होंगे ये बात हम बाद में कर लेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं बताऊंगी हमें चाहिए सैँडविच मेकर या इस तरह का जो हमारे ऑर्डिनरी जो सैंडविचेस हम बनाते हैं इलेक्ट्रिक, ये सबके पास घर घर में मोस्टली होता ही है, तो इसकी हमें ज़रूरत लगेगी। हम बना रहे हैं सैंडविचेस सूजी के, तो सैँडविच मेकर हमें चाहिए। साथ ही चाहिए सूजी। देखिए आप सेमोलिना, सूजी, रवा जो भी कहते हैं, तो एक से डेढ़ कप जितने आप बनाना चाहते हैं अकॉर्डिंगली ले सकते हैं। तो सूजी चाहिए होगी। सूजी को हम दही से मिक्स करेंगे और पानी से मिक्स करेंगे। और जैसे मैं जितनी सूजी ले रही हूँ उसका तीसरा हिस्सा मैं दही लूँगी। जैसे डेढ़ कप सूजी है तो तीन बड़े चम्मच मैं दही ऐड करूँगी। और बैटर बनाने के लिए हमें पानी चाहिए होगा, तो दही, सूजी और पानी, तीन इंग्रेडिएंट्स हमें ज़रूर चाहिए। सबसे पहले मैं बैटर बना रही हूँ। एक बड़ा बर्तन लेंगे, उसमें मैंने सूजी ऐड की है, तो डेढ़ कप के करीब है। जैसे मैंने कहा कि आपको जितनी ज़रूरत है अकॉर्डिंगली बनाइए, क्योंकि थोड़ा बैटर से बहुत सारे बन जाते हैं एक बार में। और दही ले रहे हैं, दही थोड़ा सा खट्टा हो तो भी चलेगा, ताज़ा दही है तो भी चलेगा, बहुत खट्टा है तो कम डालिए। तो तीन बड़े चम्मच मैंने दही ऐड कर दिया है। अब साथ ही मैं इसमें वाटर यानी पानी ऐड कर रही हूँ, प्लेन पानी है, सादा पानी। और इसकी क्वांटिटी ऐसे मेजर करनी है कि हमें थोड़ा सा थिक बैटर बनाना है। दही, सूजी और पानी तीनों को मिक्स करके देखिए अभी बहुत थिक बन गया। अगर पतला भी है तो भी घबराए नहीं, क्योंकि मैं दस मिनट इसे रेस्ट दूंगी, दस मिनट तक इसे ढक के रखेंगे। जी क्या है, पानी अभी सोख लेगी और बैटर को हम ढक कर रखेंगे तो थोड़ी थिक भी हो जाएगा। तो फिर से हमें पानी इसमें ऐड करना पड़ेगा। तो मैं इसे अभी दस मिनट के लिए ढक रही हूँ, इतना काफ़ी है, फिर हम चेक करेंगे। तब तक हमारा बैटर ढक कर रखा हुआ है मैंने। मैं आपको बता दूँ दो और ज़रूरी इंग्रेडिएंट हमें चाहिए, वो है मीठा सोडा यानी सोडा बाइकार्बोनेट और सिरका। अगर आपकी इनो है तो आप एक सैशे इनो ले सकते हैं, इनो नहीं है तो मीठा सोडा और हम सफ़ेद सिरका इस्तेमाल करेंगे। आधा टीस्पून से कम हम मीठा सोडा और दो टीस्पून सिरका ऐड करेंगे। और दस मिनट से मैंने बैटर को ढक कर रखा हुआ था। आप देख सकते हैं बैटर क्या है, बड़े बड़े और सख्त हो गया है। तो इतना सख्त तो हमें नहीं चाहिए। अभी इसमें पानी ऐड करके थोड़ा पतला करेंगे इसको। हम बैटर की सीजनिंग करेंगे। पहले मैं इसमें सॉल्ट ऐड कर रही हूँ। सॉल्ट आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिए। और साथ इसमें आप बारीक कटी हरी मिर्च ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं चिली फ्लेक्स ऐड कर रही हूँ क्योंकि चिली फ्लेक्स में तीखापन कम रहता है, लेकिन फ्लेवर आ जाता है चिली का। थोड़ी बारीक कटी सब्जियाँ जैसे प्याज है, गाजर और कैप्सिकम ऐड कर रही हूँ। आप इसमें कॉर्न ऐड कर सकते हैं, आप इसमें चाहें तो मटर ऐड कर सकते हैं, अपनी पसंद से हरा धनिया, हरी मिर्च, लहसुन कुछ भी ऐड कर सकते हैं। अब थोड़ा पानी ऐड करेंगे और बैटर को मिक्स कर लेंगे। हम इसका पकौड़े के घोल जैसा बैटर बनाएंगे। तो देखिए बैटर मैंने मिक्स कर लिया, अच्छे सब्जियां मिक्स कर ली। अब मीठा सोडा ऐड कर रही हूँ। आप आ, छोटा चम्मच लीजिए और उससे आधे से आधा भरिए, यानी आधा टीस्पून से भी कम हमने इसमें मीठा सोडा ऐड करना है। और इसे अब मिक्स कर लीजिए।
और देखिए बैटर जैसे ही मैंने इसमें ऐड किया है दही के साथ मीठा सोडा तो बैटर थोड़ा लाइट लग रहा है। दही और सोडा जब मिक्स हुए तो बैटर में देखिए आप देखिए एयर ट्रैप हो गई, हल्का हो गया है। अब इसे और हल्का करेंगे, हम इसमें थोड़ा सा सिरका डालेंगे। सिरका से टेस्ट बहुत अच्छा आएगा और साथ ही सिरके से बैटर लाइट हो जाएगा। तो नाप कर आप इसमें दो टीस्पून वाइट विनेगर ऐड कीजिए। ऐड करने के बाद इसे आप हल्के हाथ से मिक्स कीजिए, ज़ोर से ना फेंटिए, नहीं तो हम अभी देख रहे हैं आप इसमें बैटर आप देख रहे हैं फ्लफ़ी और लाइट हो रहा है। इसमें एयर ट्रैप हो रही है, इसमें बबल्स आ रहे हैं जो कि हमें चाहिए ताकि हमारी जो सूजी के सैंडविच जो हैं बहुत ही लाइट बने। देखिए बैटर की कंसिस्टेंसी इतनी रखिए और हमारा बैटर रेडी है और सैंडविच मेकर भी दो मिनट पहले मैंने ऑन कर दिया था। आप ठंडे में मत डालिए, हल्का सा पहले जब आप बैटर बना रहे हैं तो सैंडविच मेकर को दो मिनट पहले गर्म कर लीजिए, ऑन कर दीजिए। अब इसमें ऑयल लगाना बहुत ज़रूरी है, अगर ऑयल नहीं लगाएँगे तो हमारी सूजी के सैंडविचेस चिपक जाएँगे। आप बटर से भी चाहें तो इसे कर सकते हैं थोड़ा सा ग्रीस और दोनों तरफ़ हमने ऑयल मैंने अप्लाई कर दिया है, जो बॉटम वाला हिस्सा है और जो टॉप वाला हिस्सा है सैंडविच मेकर का दोनों तरफ़ लगा दिया ताकि सैंडविचेस ऊपर से भी ना चिपकें। आप दो बड़े चम्मच भरकर आप सैंडविच मेकर में आप ये बैटर स्प्रेड कीजिए, जैसे कि सैंडविच बनने के बाद लगे तो उसी शेप में ट्रायंगल तरह से आप फैला दीजिए। तो देखिए मैंने दोनों तरफ़ सैंडविच मेकर में सैंडविच का बैटर डाल दिया और अब मैं इसे कवर करके रख रही हूँ। और देख सकते हैं लाइट ऑन है, सैंडविच मेकर हमारा ऑन है और गर्म भी था पहले से। एक मिनट, दो मिनट पहले आप गर्म करने रख सकते हैं। अब दोस्तों एकदम से आप खोल कर ना चेक करने लग जाएँ क्योंकि अभी बैटर गीला है और वो चिपक जाएगा। आप तीन से चार मिनट के बाद ही इसे चेक करें, घड़ी देखकर आप तीन मिनट तक बिल्कुल ना छेड़ें। अगर आपको लग रहा है सैंडविच में बहुत गर्म है तो आप बीच में ऑफ़ भी कर सकते हैं। देखिए पिछले चार मिनट से सैंडविचेस हमारे सूजी के जो है पक रहे हैं और अब तक पक चुके होंगे। आप बीच में चेक कर सकते हैं अगर आपको लग रहा है कच्चे हैं, जैसे आप प्रेस करके देखिए बीच में से अगर गीला गीला लगता है सैंडविच यानी कि अच्छा नहीं है, सूजी कच्ची है। और ये सैंडविचेस तो बिल्कुल पके हुए लग रहे हैं, इन्हें देख लेते हैं। हाथ से प्रेस करके देखा है, बिल्कुल फर्म और अच्छे बने हैं, क्रिस्प है ऊपर से, लेकिन अंदर से सॉफ्ट है, एकदम लाइट है, फ्लफ़ी भी है। और देखिए कितने अच्छे से हमारे सैंडविचेस सूजी के बिना Bread के बन के रेडी हो गए। इन्हें आप निकाल लीजिए और सर्व कर दीजिए। अगर घर पर हरी चटनी रखी हो, नारियल की चटनी रखी हो तो मज़ा आ जाएगा इस खाने का। देखिए ऐसे ही कितनी अच्छी रेसिपी बनकर रेडी हो गई है। टिफ़िन के लिए तो बहुत ही अच्छी ऑप्शन है। तो चलिए मैं सभी को सर्व कर देती हूँ। तो लीजिए दोस्तों, कितना बेहतरीन नाश्ता बनकर रेडी हो गया ना चंद ही मिनटों में, चार से पाँच मिनट में कितनी अच्छी रेसिपी बनकर रेडी हो गई। कोई हमें सुपरवाइज नहीं करना पड़ा, कोई घी तेल धुएँ वाला काम नहीं था। मुझे उम्मीद है आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। टिफ़िन के लिए अपने लिए बनाइएगा ज़रूर। अगली बार आपसे फिर मिलूँगी नई रेसिपी लेकर। लेकिन देखिए कितना अच्छा बना है, मैं आपको तोड़कर भी बता रही हूँ।
सेंटर से भी एकदम लाइट एंड फ्लफी और इवनली कुकिंग हुई है, फटाफट से बना है। तो कुछ लोगों का सूजी के अप्पे खाने का मन करता है ना, लेकिन अप्पम वाला तवा नहीं होता है। तो आप कोई बात नहीं, सैँडविच मेकर में ट्राई कीजिएगा और मुझसे शेयर ज़रूर कीजिएगा कि आपको ये रेसिपी, ये आइडिया कैसा लगा। तो देखिए, अभी तो मैं टमाटो सॉस से काम चला रही हूँ, अगर लहसुन की थोड़ी धनिया की चटनी होती तो और मज़ा हो जाता। वाकई बहुत ही क्रंची एंड सॉफ्ट बना है। और एक बाइट से मेरा कुछ नहीं होने वाला, गिल्ट फ्री रेसिपी है ना, कितना भी खाइए। तो अगली बार फिर मिलूंगी आपसे, तब तक अपना ख्याल रखिए, सेहतमंद रहिए, अच्छा खाइए, अच्छा खिलाइए। मेरा चैनल अच्छा लगता है सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।